खेले दोस्तों मेरे नाम है अजे और आपका टॉप सेर टूडे चैनल में स्वागत है बजट से पहले सभी स्टॉप में करेक्शन देखने को मिल चुकी है और बाजार उपरी लिवल पर हलके भी हो चुके है अब बजट से पहले स्टॉप को बाय करके एक अच्छा प्रॉफिट बना सकते है बजट के बाद स्टॉप के स्पेसिफिक मॉमेंटम देखने को मिलेगा मिन्ट कैप और स्मॉल कैप स्टॉप में जादा मुवमेंट होती नजर आएगा आज की वीडियो में एक ऐसे ही स्टॉप के बारे में डिसकस करने बाले है जिस स्टॉप का नाम है IDFC 1st Bank Limited इस स्टॉप का करन्ट लेवल देखें तो करन्ट प्राइस 80 रुपे 50 पैसे पर ट्रेड कर रहाएगा इस स्टॉप में कल के दिन 90 पैसे की तेजी देखने को मिली है और इस स्टॉप 1% से भी उपर के अपसाइड मूब दीखाता होगा नजर आ रहा है इस स्टॉप के रिटर्स की बात की जाए तो पीछे की एक सबता के अंदर इस स्टॉप में 6% की गिरावट देखने को मिली है तो वहीं 1 माईने में 9%, 3 माईने में 7%, 6 माईने में 4% की गिरावट देखने को मिल रहा है उपरी लेबल पर इस स्टॉप में काफी बड़ी गिरावट देखने को मिल चुक है इस स्टॉप में already और यहां से इस टॉक में एक रिवर्सर पैटन देखने को मिल सकते हैं, इस टॉक में एक नेगटिव ट्रेंड बनता हुँआ नजरारा रहा है, जहां पर इस टॉक का अफ़ी टाइम सी रेंज पॉर्न में ट्रेड करता रहा है, इस टॉक का सपोर्ट लेबल बना 83 रूपीज 83 रुपीज के stock ने एक support level लिया और stock में उपर रुकावर ट्रेंश था 91 रुपीज इसके बीज में stock काफी time कर ट्रेड कर रहा था पर stock ने जैसे ही 83 रुपीज के price को breakout लिया stock ने नीचे का support level गणा 79 रुपीज का 79 रुपीज का भी stock में नय support level लेगा और stock का जो बड़ा support level देखेंगे वो 77 रुपीज के इस point पर stock का एक बड़ा support level है क्योंकि यही से stock में एक बड़ा of trade देखने को मिला था stock के volume का moving average देखें तो उससे ज़्यादा stock में liquidity देखने को मिल रही है जिसका सीधा cut बनता है कि stock में एक weak trade बन रहाएगा तो अगर आप इस stock में position बनाना चाहते हैं तो 77 रुपीज के इक important stock loss के साथ उपर के target around 89 रुपीज के लिए आप इस stock को hold करके रख चके है अगर इस stock 77 रुपीज के price को break down देता है तो इस stock में और बड़ी गिरावठ देखने को मिल सकती है यह वीडियो आच चले हैं तो चैनल को like subscribe करें